कि एक काफी कॉमन बिमारी है और मोस्ट 30-40 परसेंट जनरल ओपीडी में हम स्टाय के देखते हैं स्टाय जो है का इंफ्रेक्शन है स्टाय जो है हमारे आखों के में ग्लांड के एक ग्लांड का इंफ्रेक्शन है नॉर्मली हमारे 30-40 में ग्लांड ओते हैं उपर की पल्कों में और नीचे की पल्कों में 10-20 होते हैं यंद का इसका दूसर नाम इंटर्नल हाटियो लंबी होता है बाकी हो सकते हैं जैसे कि लाली होना कभी-कभी पस दिखाए देना पीली रंग की formation दिखाए देना कभी-कभी वहाँ पर सूजन हो सकती है कभी-कभी वहाँपर लाली हो सकती है कभी बहुत पानी आ सकता आको से लेकिन सबसे कॉमन सिंटम जो है वो दर्द ही है कि कई तरह के इलाज है सबसे जरूरी चीज़ है गरम सिकाई करना सूखी सिकाई करने चाहिए गीली नहीं साफ कपड़ा लेकर उसमें नमख भरके उसकी पोठली बनाकर तवे पे या प्रेस पे गरम करके उसको जहां पर सबसे ज़्यादा सबसक्राइब करने के लिए जितना आप अच्छे से मसाज करें इस में जल्दी जल्दी श्टाइग ठीक होगा इसके लाव हम कुछ एंटिबैटिक क्रीम टापलेट कुछ दर्द के लिए द्वाईयां पर जिनके बहुत सीरियुस होतों उनको कभी गभी करके इंजेक्शन जरूर दिखाए सिकाई definitely continue रखे सिकाई से बहुत फायदा होता है डॉक्टर को दिखा कर प्रॉपर एंटिबाइटिक क्रीम और ले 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 और उसको अस्तमाल करें आपको स्टाय के लिए बस यही जरूरी है कि पानी ना लगा है और अगर आपके शुगर हाई रहती है आप तो शुगर को कंट्रोल अच्छे से रखें रोखने के सबसे अच्छा तरीक है अपनी आखों को जादर ना टच करें आखों को चूने से बनता है हांसे वह भड़ भी सकता है हाथ अच्छे से धोए sanitizer यूजज करें या हाथों को वाश करें कोई face wash करते समय या कुछ काम करत है अगर आपके चश्मी की पावर है आप चश्मा लगातार पहने हैं चश्मा ना पहनने से लोगों को इरिटेशन होती है वह आखों को ज्यादा रगड़ते आखों को ज्यादा चूलते हैं झाल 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 झाल